Hello, good evening. आज कुछ नया सीखने का प्रयास करते हैं। पिछली क्लास में हम लोगों ने सीखा था कि supertrend का कैसे यूज करते हैं, उसमें सुपर टच एरिया क्या होता है, और आप लोगों में से बहुत से लोगों ने उसका यूजेज किया और सीखा कि किस प्रकार से हम लोग एंट्री लेते हैं जहां पे कि आपका Sl काफी छोटा होता है। उस पर थोड़े धीरे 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 आप लोग प्रैक्टिस कीजिए, समय लगेगा और आपकी परफेक्शन और बढ़ती चली जाएगी। थोड़ी सी और अदर चीजों का भी यूज कर लीजिएगा जब भी आपको कंफ्यूजन क्रिएट हो, तो ऐसे वो ज्यादा आपको परेशान नहीं करेगा, क्योंकि देखिए सिंपल जितना भी आप सिस्टम को रखेंगे वो आपके लिए उतना ही बेटर होगा। क्लियर है? आज के क्लास में हम लोग जानने का प्रयास करेंगे basket के बारे में। अक्सर आप Telegram पे हमारे हैं, वहां पे आप basket शब्द को सुनते होंगे कि basket basket, आखिर basket होता क्या है? क्योंकि जब तक आप basket को नहीं समझेंगे तो फिर इसमें ट्रेड करना थोड़ा सा मुश्किल होगा। तो basket trading समझिए। जनरली हम लोग जब investment करते हैं तो आप investment करते हैं तो आपको सलाह दी जाती है कि आप कभी भी एक stock में अपने पूरे पैसे मत डालिए। क्लियर है? आप कम से कम अपनी पोर्टफोलियो डिजाइन कीजिए, उसमें 15 से 20 stock रखिए और तब जाकर एक आइडियल पोर्टफोलियो बन जाए। उसमें लार्ज कैप, स्मॉल कैप सभी का मिलाकर रखना है, कुछ गोल्ड का, इस तरह से पोर्टफोलियो डिजाइन करते हैं। मतलब एक script में सारा पैसा नहीं रखना है। क्लियर है? तो जब हम, और उसमें बात क्या होती है लॉन्ग टर्म की, मतलब आप 10 to 15 year, 20 year या उससे भी ज्यादा आपको होल्डिंग करनी है, फिर भी आप basket बनाइए और उस basket को रिव्यू कीजिए, मतलब पोर्टफोलियो बनाइए और रिव्यू कीजिए। तो वहां पे हम मल्टीपल stock जब लॉन्ग टर्म के लिए रखते हैं, लेकिन जब बात trading की आ जाती है तो वहां पे हम लोग पोजीशन साइजिंग की बात करते हैं कि पोजीशन को मेंटेन करो। आपकी कैपिटल अगर 100 रुपए है तो आप 25 रुपए, 50 रुपए, 60 रुपए ही इन्वेस्ट करो और उसमें Sl मेंटेन करो। ऐसा आप लोग जरूर सीखे होंगे कहीं ना कहीं से। लेकिन क्या ये सही है? और अगर ये प्रोसेस सही होता तो ऑफकोर्स रिटेलर का कुछ ना कुछ तो भला होता। तो मैं कहूंगा कि जब हम लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो डिजाइन करते हैं तो वहां भी हम मल्टीपल प्रकार के stock, scrip, mid cap, small cap मिलाकर रखते हैं।
तो फिर short term की जब trading करते हैं, जहाँ पे कि वोलेटिलिटी ज्यादा होती है, short term को प्रिडिक्ट करना बहुत मुश्किल होता है, अनुमान लगाना मुश्किल होता है, तुक्का लगाना मुश्किल होता है, वहाँ पर आप कैसे एक stock दो stock में जा सकते हैं और एसएल को मेंटेन करेंगे और उसमें आप पैसा बना लेंगे? बहुत टफ है। आपको वहाँ पे भी लॉन्ग टर्म की तरह सोचना होगा। आपको भी अपने सारे अंडे एक ही basket में नहीं डालने हैं, अलग-अलग बनाइए, अलग-अलग script रखिए। और जब हम अलग-अलग script रखते हैं तो हमारा रिस्क काफी मिनिमाइज हो जाता है और हम प्रॉफिट की ओर बढ़ते हैं। जैसा कि आप देखिए, मैंने पिछले करीब एक महीने से मैं basket का कुछ पोजिशनल ट्रेड अपडेट कर रहा हूं, व्यू की देखो इसमें क्या होता है, और आप देखेंगे कि उसमें कहीं ना कहीं आपको एक अच्छा रिटर्न मिल रहा है, आपको परेशानी नहीं है ऐसे भी बाजार में। ऐसा इसलिए हो रहा है कि हमने मल्टीपल stock को रखा है। तो basket trading उसे कहते हैं कि हम एक script पे बेट नहीं लगाएँगे, हम मल्टीपल script पे बेट लगाएँगे। अब सवाल है मल्टीपल मतलब कितना, तो कम से कम पांच, ज्यादा से ज्यादा दस, क्योंकि हम trading कर रहे हैं। अब मान लो कि आपके पास सौ रुपए हैं, क्लियर है, आपके पास सौ रुपए हैं, तो आपको करना क्या है कि उसमें से सत्तर रुपए का, क्लियर है, साठ से सत्तर ले लो, पैसे को डिवाइड कर लेना है, और आपने पाँच stock का चुनाव किया या सात stock का चुनाव किया तो दस दस रुपए सभी stock में डाल दिए, ठीक है। कैसे डालेंगे मैं आपको बता देता हूँ क्या करना है। अब आप उसमें आराम से बैठ जाइए, वो आने वाले एक सप्ताह, दस दिन, पंद्रह दिन में एक आपको अच्छा रिटर्न दे देगा और आराम से आप उसको राइड कर सकते हैं। आप चाहें तो लंबे समय तक राइड करना है तो लंबे समय तक भी राइड कर सकते हैं। अब उसमें एसएल क्या होता है वो मैं टेक्निकली यहाँ समझा रहा हूँ। पहले समझिए कि basket क्या होता है। जो अभी आप Telegram के माध्यम से देखते हैं, समझते हैं कि सर ये तो चल रहा है stock या गिर रहा है, तो क्या होता है, ये कॉन्सेप्ट जब क्लियर हो जाएगी तभी आप कर पाओगे। दूसरी चीज के swing trading का पार्ट है, आप पोजिशनल basket भी बना सकते हैं, लेकिन आज हम swing trading की बात करेंगे आपसे। आप intraday basket भी बना सकते हैं और intraday basket में भी लॉस नहीं होता है इजिली। intraday basket भी बनाएँगे, लेकिन मैं सलाह दूँगा स्विंग ट्रेड की basket बनाइए। intraday में प्रॉफिट आती है निकल जाइए, नहीं तो उसको स्विंग की तरह हैंडल कीजिए, तो पैसा आपका बनता रहेगा। क्योंकि इसमें जितना ज्यादा पैसा बचाने की ओर कोशिश करेंगे उतना ही आप कमाएँगे, ठीक है। बाजार जो है इंटेलिजेंट लोगों को पैसा देती है। अब आप करोगे क्या कि आपने सत्तर रुपए, सौ में से सत्तर का यूज किया, दस दस सात शेयर में डाल दिए, अब आराम से रखिए, एक सप्ताह से पंद्रह दिन में आपको पैसा दे देता है जनरली। तो अब कैसे हम उस script का चुनाव करें, उस शेयर का चुनाव करें, ये सबसे बड़ा मुश्किल होती है। और जो नए लोग आते हो बाजार में या जो संघर्ष कर रहे हो इस trading के कैरियर में, आप इस basket के थ्रू जाइए, इसको देखिए, परखिए, आपको कहीं ना कहीं भला होगा। आप किसी दूसरे का प्रॉफिट लॉस देखकर प्रभावित मत होइए। आपको खुद की स्किल डेवलप करनी होगी, खुद की नॉलेज डेवलप करनी होगी, तब जाकर बाजार आपको पैसा देगा। ये नियति है इस बाजार की। अभी तक आपने hedge भी सीखा, सब कुछ सीखा है, थोड़ी सी basket को भी सीखिए, इसको भी जानिए, क्योंकि ये मार्केट तो एक अनंत सागर है, जितना जानिए उतना ही आपके लिए अच्छा है। तो जो लोग संघर्ष कर रहे हैं या नए आए हैं बाजार में, आप इसे ही यूज कीजिए और छह महीने से एक साल तक इस पे पूरा प्रैक्टिस कीजिए। जब इसे समझ लीजिएगा तब फिर पैसा बन जाए तो दूसरे जगह जाओ, क्योंकि इसमें पैसा लॉस होने की संभावना बहुत ही कम होती है। क्लियर है? संभावना बहुत ही कम होती है, क्योंकि अगर एक stock लॉस दे भी रहा है तो दो आपको प्रॉफिट देता रहेगा, क्योंकि हम basket में हैं। एक stock मान लो तीन परसेंट लॉस में तो दूसरा पंद्रह परसेंट ऊपर भी रहता है, तो एक तरह से आपका एक बैलेंस बना रहता है, आपको कहीं से भी कठिनाई नहीं होगी। और आपको कैश में होने के कारण सबसे बड़ा इसका फायदा क्या है कि आपको मेंटली प्रेशर नहीं कि एस जी एक्स कहाँ गया कहाँ नहीं गया, पीस ऑफ माइंड से इसमें पैसा बनता है, जो कि मैंने लाइव लगभग एक महीने आपको दिखाया है और आने वाले वक्त में और भी दिखाऊंगा कि देखो इसमें क्या होता है। लेकिन आप, मैं चाहता हूं कि आप एक खुद से किया करो। देखिए खुद से जो करेंगे ना, भले पैसा छोटा बने बट जो कन्विक्शन होगी वो बहुत बड़ी होगी और आपको खुद से ही करना होगा। तो आइए tecnical हम क्या करेंगे basket में, कैसे उसका यूज करेंगे, तो हम सिंपल आपको टर्म में समझाएंगे basket को। ऐसे तो करने के मल्टीपल तरीके हैं, लेकिन मैं एक बिल्कुल नए लोग हूं वो कैसे इसका यूज करेंगे, तो उसके लिए बहुत ही सिंपल तरीका मैं आपको बता रहा हूं कि जैसे आपने supertrend का यूज किए, मैं supertrend पे ही basket बनाना सिखा देता हूं। मूविंग एवरेज के द्वारा भी बन सकता है, एवीवेब के द्वारा भी बन सकता है, 52 वीक हाई के द्वारा भी बन सकता है, बैंड ब्लास्ट के द्वारा भी बन सकता है। मैं सिंपल में बता रहा हूं कि, कि आम लोग भी उसको कर पाए। करने का तरीका क्या है कि हमें ऐसे शेयर का चुनाव करना है जो अपनी supertrend में डे में बाय में हो और आवरली टाइम फ्रेम में भी बाय में हो, मतलब बोथ में वो बाय में होनी चाहिए। ठीक है, तब जाकर उन्हीं शेयर का हम चुनाव करेंगे। उन शेयर का Market cap 1000 crore से ऊपर की होनी चाहिए कम से कम। ऐसे 5000 crore में जाइए ठीक है, बट 1000 crore से ऊपर की होनी चाहिए, ये भी आपको देखना है, क्योंकि उससे कम का रखेंगे तो उसमें अगर गिरा तो अच्छा खासा गिर जाता है, फिर उसको कवर होने में टाइम लग जाता है। तो 1000 crore से ऊपर का रखिए तो ठीक ठाक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ओके, तो इतना जरूर मेंटेन रखिएगा। Volume भी देख लीजिएगा कि पिछले एक सप्ताह के Volume से उसमें ज्यादा Volume मिल रहा हो। ये थोड़ा सा मैनुअल चीजें हैं जो आपको चेक करनी है, क्योंकि इसमें काफी समय आपको मिलेगा और आप ऑफिस जाते हो कहीं भी तो इसके आप कर सकते हो। एक बार basket बना ली, अपना ऑफिस में घूम रहे हैं, पैसा आपका बन रहा है, मतलब आपका पैसा आपके लिए काम कर रहा है, करेगा। करना क्या है, मैं आइए मैं आपको लेकर चलता हूं सीधे।
दिखाता हूं यहाँ, जैसे एक कुछ basket थे रैम के, सैक्सॉफ्ट, टी, टी डब्ल्यू एल, लिखिता, ये सब basket मैंने बनाया था और आप लोगों को अपडेट भी किया था Telegram के माध्यम से कि देखो ये सब चीजें हैं basket में, क्या करता है आप लोग देखो, और आपने रिजल्ट भी देखा होगा। तो मैंने इसमें क्या देखा था इसको समझिए, क्योंकि क्वेश्चन ये आते हैं। और यहाँ पे कितने stock है, one two three four five six seven, सात stock थे। क्लियर है? तो ऐसे ही लेना है, पांच से दस के बीच में आपको उठाने हैं basket में, और सभी का आप देखेंगे कि थाउजेंड करोड़ से ऊपर की market cap है, उससे कम नहीं होगी, ये आप चेक कर सकते हैं। ठीक है, तो आप रैमको को देखते हैं, इसमें करेंगे क्या, चार्ट यहाँ ले आते हैं, आपको आराम से समझने का प्रयास कीजिए, वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है बट घबराना नहीं है, ठीक है ना। ये आपका डे टाइम फ्रेम है, है ना, ये आपका डे टाइम फ्रेम आता है, और डे टाइम फ्रेम में आप देखेंगे कि ये आपका रैमके था, उस समय वही दो सौ एटी टू, एटी थ्री के आसपास इसी जोन में कहीं ना कहीं बाय चल रहा था। बट यहाँ रैमके के केस में क्या मैंने देखा था, यहाँ पे supertrend जो थी वो बाय नहीं दिखा रही थी, बट इसमें रूल क्या है कि supertrend डे में और आवरली में बाय होनी चाहिए। वहां पे मैंने यूज कर लिया था थोड़ा सा हिलेगा मिलेगा का पैटर्न और पीएस का प्रीवियस सपोर्ट का भी यूज कर लिया था कि ये शेयर कहीं ना कहीं चल सकता है, इसको ब्रेकआउट कर सकती है। और उसके साथ ही आवरली का भी मैंने देखा था, और आवरली में भी हमें कहीं ना कहीं ये दिख रहा था कि एक रेंज बना रहा है बाजार जो चलेगा। तो मेनली आपको देखना है supertrend आवरली में बाय होनी चाहिए और ये supertrend आपकी डे में भी बाय होनी चाहिए। आप स्टार्टिंग कर रहे हो तो मेरे लिए है कि मैं इसमें और भी चीजें देख सकता हूं। मैंने क्या कहा कि आप supertrend के थ्रू बना लो, आप प्राइस एक्शन के थ्रू बना लो, आप हिलेगा मिलेगा के थ्रू बनाओ। तो सबसे बेस्ट तरीका है एक आम आदमी के लिए वो, वो मैं यूज कर रहा हूं आप लोगों के लिए कि आप इसको स्टार्टिंग में यूज कीजिए। जैसे जैसे नॉलेज बैंक बढ़े तो आप और भी चीजें देखकर यूज करेंगे, आपको पैसा दे देगा। तो डे में बाय हो, आवरली में बाय हो, तो अगर ये डे में बाय है और आवरली में भी आपको बाय दिख जानी चाहिए। बोथ में अगर बाय है आप इसको खरीद लेंगे। एसएल आपका जो होगा डे का supertrend जो ब्रेक करेगा that is your SL, simple. या मैं रखता हूं कि पूरे basket का पांच परसेंट डाउन हो गया तो मेरा एसएल हो गया। पूरे basket में मैंने लिया सात शेयर और सब मिलाकर प्रॉफिट लॉस फाइव परसेंट डाउन है तो एसएल। लेकिन स्टार्टिंग फेज में आप एक एक का भी एसएल यूज करके चल सकते हैं। तो डे टाइम फ्रेम का अगर supertrend आपका सेल में आ जाएगा तो आपका एसएल हो गया। और डे और आवरली दोनों बाय में होनी चाहिए, तो हम इसको खरीदेंगे और वो कहीं ना कहीं हमें पैसा दे देता है। ठीक है, एक दूसरा यहाँ आइए, इसको भी देखिए आप लोग, है ना, ये डे टाइम फ्रेम पे भी बाय में था और साथ ही साथ आवरली टाइम फ्रेम पे भी ये बाय में था। इसी जोन में हम लोगों ने बाय देखा था, एक सौ बिरासी तिरासी, one eighty two, one seventy nine के ही आसपास मुझे लगता है कि बाय में था ये, वहीं पे हमने अपडेट किया था। चला, ज्यादा टाइम नहीं लेता है, इसमें फायदा यही है कि एक आध सप्ताह पंद्रह दिन में पैसा दे देता है। ये काफी फास्ट चल गया, वो अलग बात है, लेकिन थोड़ा सा समय लग जाता है। कभी कभी आपको एक पहली वाली जो बीच में एक basket था वो पहले गिरा था, आपने नोटिस किया होगा कि दो दो लाख investment में दस दस बारह हजार माइनस थे, बाद में ऊपर आया था। तो ये होगा कि जब दस बारह हजार माइनस हो जाए basket में और फिर stock दोबारा आ जाए प्लस में, तो एक बार आपको एक डेढ़ परसेंट भी आया तो निकल जाओ, फिर दोबारा बनाएंगे, क्योंकि उसमें ट्रैपिंग हो सकती है, एसएल हिट हो सकता है, ये ध्यान रखिएगा। तो वहां मैंने फाइव परसेंट का एसएल मेंटेन किया था क्योंकि इजीली वो नहीं जाता है, इस सब में हो सकता है कि tecnical में चला जाए, बट स्टार्ट आप कर रहे हैं तो पहले इसी को मेंटेन कीजिए, इसके बाद देखेंगे, ठीक है ना। तो डे और आवरली में बाय होनी चाहिए। सुपर टच एरिया मिल गया तो बहुत अच्छी बात है, आवरली का सुपर टच, ओके। अब आइए, मैं सारा का चार्ट आपको दिखा देता हूं ताकि आप लोग समझ पाएंगे। इसी कारण मैंने पहले ट्रेड अपडेट किया था और उसके बाद आपको बताने का प्रयास किया हूं। ये डे में है आपका, डे में आपका बाय चल रहा है, तो पहले हम डे को ज्यादा वैल्यू देंगे, आवरली बस हमारा एंट्री के लिए यूज होता है, क्लियर है। डे में हमारा बाय चल रहा है और आवरली में देखेंगे उसमें भी ठीक ठाक है, आप उसको basket बना सकते हैं। ये छोटा बहुत करेगा तो पीआर का एसएल मानिएगा, ये बना दिया, मान लीजिए आपने कहीं पे लिया यहाँ पे ए मानकर और ये ब्रेक कर गया, तो उस केस में आप बड़ा परेशान हो जाएंगे। तो कोई पीआर होगा ऐसा कुछ बना है प्राइस एक्शन, तो उस प्राइस एक्शन के नीचे एसएल मान लीजिएगा, थोड़ा सा माइंड यूज कर लीजिएगा। ये आपको आना चाहिए, एक्स्ट्रा होगा नहीं मानेंगे तो कभी कभी एसएल हिट हो जाएगा, आपने बनाया एसएल हिट हो गया तो मैंने क्या कहा आवरली का नहीं मानेंगे वो उस केस में डे का एसएल मानेंगे। एकदम क्लियर रखिएगा कि डे टाइम फ्रेम पे हमारा सेल में आ जाएगा तो हम उस basket के उस stock से निकल जाएंगे, या फाइव परसेंट पोर्टफोलियो डाउन हो जाएगा, जो basket डाउन हो जाएगा तो मैं निकल जाऊं। ये दो रूल में इसको ये फॉलो कीजिएगा और इससे आपको बहुत फायदा होगा। इसमें लॉसेस की संभावना बहुत ही कम होती है, आपको परेशानी नहीं करेगा ये बाजार। यहाँ भी देखिए, है ना, supertrend यहाँ बाय में है, supertrend यहाँ बाय में है, तो दे दिया। आज तो काफी बढ़ा हुआ था, उसके बाद मार्केट जब लास्ट आवर में गिरी तो डे में बाय में है, देख सकते हैं आप, है ना। डे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आवरली भी आपका बाय में है, काम कर गया, है ना। तो बस सिंपल सिंपल चीजों को देखिए, सिंपल सिंपल चीजों से पैसा बनता है, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है, ज्यादा दिमाग शैतान का घर भी होता है कभी कभी trading में। आप ये देखिए, डे में बाय में है, आवरली में बाय में है, आपने देखा ना, इसी जोन में हम लोग का कहीं बाय था। कहने का मतलब यह है कि मैंने ये सारी चीज चार्ट में भी दिखाई, पहले लाइव ट्रेड देकर भी दिखाई कि देखो क्या होता है। और एक बार नहीं, मुझे लगता है कि मैंने पांच छह basket अपडेट किया है, और आप सारे basket का रिजल्ट जाकर देखिए, सबने आपको पैसा दिया है, किसी ने कम दिया है, किसी ने ज्यादा दिया है, किसी ने बहुत ज्यादा दिया है, लेकिन पैसा बना है। रीजन बस इतना ही है कि हम एक शेयर में नहीं जाएंगे। जब investment कहता है कि आप पोर्टफोलियो बनाओ, सारे अंडे एक basket में मत डालो, तो हम यहाँ क्यों करें? तो आपको थोड़ा सा इंटेलिजेंट बनना है trading में भी, और आपको अपनी पोर्टफोलियो जैसा इसमें डिजाइन करना है, अच्छे stock रखने हैं, आराम से basket बना के बैठ जाना है। आपको एक आध सप्ताह में, कभी दो दिन में, तीन दिन में, समटाइम intraday में भी आपको पैसा दे देगा। अब आप कहेंगे सर प्रॉफिट बुकिंग का, मैं आपको बता रहा हूं कि प्रॉफिट बुकिंग खुद से सीखनी होगी। मैं बार बार कहता हूं कि profit booking as per emotion, क्योंकि आप खुद से जब तक नहीं सीखोगे कठिनाई होगी। स्टार्टिंग फेज में आप छोटे प्रॉफिट भी लेकर निकल जाओ, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन खुद से प्रयास करना है, धीरे धीरे ही आप उसको राइड कर पाओगे। और जब भी आपको दो चार परसेंट पांच परसेंट मिल जाए, एक बार सोचो कि निकलने का अगर जगह किसी stock में आ रहा है, कोई stock डाउन हो तो उसे अकेले निकल गए, बाकी को होल्ड रखे। जैसे वीक भी तो कुछ कमजोर भी तो कुछ stock होगा, वहां से चार्ट देख रहे हैं कि यहाँ से भाई कुछ सेल आ रहा है तो उसे एक बार निकल गए, फिर सुपर टच एरिया में आएगा तो देख लेंगे। तो ये स्मार्ट आप बनेंगे तो वो आपको प्रॉफिट बड़ा हो जाएगा, और उसी stock को हो सकता है कि आप महीने भर भी राइड कर सकें, अगर वो सेल में नहीं आता है तो पैसा बनता रहेगा। तो ये तरीका यूज कीजिए। और ये छोटा कैपिटल जिनके पास मान लीजिए तीस हजार चालीस हजार रुपये भी है, वो भी आपको तीन तीन हजार दो दो हजार stock में इन्वेस्ट करके पाँच सात में पंद्रह बीस हजार वो भी पैसे बना सकते हैं। ऑफकोर्स पैसा थोड़ा सा स्टार्टिंग में कम मिलेगा, क्योंकि option Buying की जो बुखार लगती है वो उतरता नहीं है जल्दी। इंसान को लगता है कि मैं बीस हजार लेके आया हूँ, उसे दो लाख कमा लूंगा। समटाइम कहीं कहीं स्टोरी मिल जाएगा कि सामने वाले ने बाईस हजार लगा के पांच करोड़ कमा लिए, तो वो आपको अट्रैक्ट करता है, और मनी के पास अट्रैक्शन पावर होती है। तो उस Moh Maya में मत पड़िएगा, नहीं तो मोह में रहेंगे, माया चली जाएगी और आप देखते रहेंगे, परेशान रहेंगे। बाजार आपको परेशान करने के लिए डिजाइन हुई है, आप जितना ज्यादा उछल कूद करेंगे उतना ज्यादा परेशान रहेंगे। तो पहले इस पे अपनी कैरियर स्टार्ट करेंगे, वन ईयर इस पे प्रैक्टिस कीजिए, छह महीने से भी ज्यादा। आफ्टर वन ईयर आपको बाजार बहुत कुछ सिखा देगी और आपकी कन्विक्शन कई गुना हो जाएगी, पैसा भी बनेगा।
ऐसा नहीं कि इसमें पैसा नहीं बनेगा, पैसा बनेगा, आराम से बनेगा। आप चाहो तो इसको जितनी मर्जी उतनी बैक टेस्ट कर लो। ऐसे तो मैं लाइव ट्रेड देता ही रहता हूं, आप उसी को बैक टेस्ट करते रहो, समझ में आ जाएगा। और मैं जब देता हूं उसमें थोड़ी सी मेरी एक्सपीरियंस भी होती है, तो आप लोग के पास भी अगर एक्सपीरियंस धीरे धीरे गेन कर लेंगे तो आपको भी वैसे ही काम करेगा। तो इसको देखिए, समझिए और इस basket trading को यूज करने का प्रयास कीजिए। ये आपको कहीं ना कहीं इस जो सागर में आप तैर रहे हैं ना, इसको पार करना आपको सिखा देगा। डूबोगे नहीं, ये मैं जानता हूं। आप इसको बनाकर अगर लगातार करते हो आपको लॉस नहीं होगी, निश्चिंत रहिए इसके लिए। पूरे ईयर में हो सकता है कि आपको दो तीन बार एसएल हिट हो जाए, उससे ज्यादा कुछ हो ही नहीं सकता है, लेकिन बाकी हर बार आपको प्रॉफिट होगा और अच्छा खासा होगा। तो इसका मतलब है कि पैसा जिस जगह बन रहा है, नॉलेज उस जगह पे नहीं जा रही है आम आदमी की, तो आपको नॉलेज उस जगह फोकस करनी है। पैसा ऐसी जगह बनता है, देखिए, एक बार नहीं जितनी बार देखना है देखिए, पैसा ऐसी जगहों पे बनता है। तो basket trading की ओर बढ़िए। और मैं आने वाले वक्त में option में भी कैसे basket trading करेंगे, option selling में तो खैर हेजिंग के थ्रू चले जाते हैं, लेकिन कैश पे भी फोकस रखिए नए लोग, क्योंकि कोई भी व्यक्ति कैश trading पे बात नहीं करता है। मैंने देखा है बहुत से लोग हैं सिर्फ option पे ही बात होती है। तो मैं कहता हूं option सीखो, कोई बुराई नहीं है, बट ट्रेड स्टार्टिंग फेज में करनी, इसके थ्रू करो। पैसा अगर आपके पास बड़ा है, बड़ा मीन्स कि हर इंसान का पैसा बड़ा उसके कमाई के अनुसार होती है, तो जो भी आपके अनुसार है, तो आप बड़ा पैसा भी इसमें इन्वेस्ट करके पैसा बना सकते हैं। काफी सेफ, काफी रिलायबल होती है, किसी भी प्रकार से आपको डरने की इसमें जरूरत नहीं होती है। मैंने छोटा सा इसमें tecnical टर्म डाला है, बहुत बड़ा tecnical टर्म नहीं डाला है ताकि आपको कंफ्यूजन क्रिएट नहीं हो। सिंपली डे टाइम और आवरली टाइम को फॉलो कीजिए और आप देखिए कि क्या होता है, पैसा बनेगा, निश्चिंत रहिए, ठीक है। और घबराना नहीं है, सीखते रहना इस बाजार में, सबका टाइम आता है, आपका भी टाइम आएगा। ओके, तो चलिए इसके साथ हम सेवा समाप्त करते हैं, फिर मिलेंगे। मैं प्रयास कर रहा हूँ थोड़ा सा इधर कुछ वर्क है उससे निपट लूँ, तो आप लोगों के लिए पाँच दस मिनट का समय निकालूं और वहां पे मैं कुछ और डिस्कस करता रहूं मार्केट आवर में, जिससे कि आप लोगों का जो नॉलेज का प्रवाह है वो रुके नहीं, कुछ ना कुछ सीखते रहें, समझते रहें और पंटर को बताते रहें कि भाई हम भी किस गुरु के चेले हैं, है ना। तो सीखिए। Thank you आप सबको, धन्यवाद सबको, और एंजॉय कीजिए। फिर मिलते हैं कल। ओके, धन्यवाद। और हाँ, फायर एंड फॉरगेट के अभी मैं डिजाइन कर रहा हूँ, उसमें कुछ रूल्स डाल रहे हैं, एल्गो भी मैं बना रहा हूँ, उसमें थोड़े से एरर आ रहे हैं, तो जल्दी हम उसको बना लेंगे। एक बार वो बन जाता है तो उसका जो भी रिजल्ट आएगा, मतलब जो ओरिजिनल वाले रिजल्ट, पेपर ट्रेड के रिजल्ट में है, वो भी मैं आपको दिखाने का प्रयास करूंगा, तो बताने का भी करूंगा। तो चलिए, धन्यवाद आप सबको।